वेल्कम स्टूवेंट मैं आश्पिय नाइटिन आज का वीडियो हैं उनी स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कम समय के पास रगए स्यूटी एक्जामिशन के तयारी करने चेले क्या वो तरीगा है जिसके माध्यम से हम अपने तयारी को कम समय में अथाद एक कह सकते हैं कि दो मह त्यूर्टी के लिए तयार हो सके सबसे पहला में आपके पास थियुरी बुक हो और जो भी हाइलाइट में में जो टॉपिक्स उनको आप अपने सामने जहां पर आप स्टडी करते हैं वहां पर चिपका देजिए पहला पाइट उसके बाद जो आपके स्यूटी फाइन आर्स उस पॉइंट्स को भी आप दिवाल पे लगा लेजिए कि ताकि आपको बार-बार दिखता रहें अब नेक्स पॉइंट यह है आप सारे जो टॉपिक्स हैं उनको करड़ी बाट देजिए और उसको डिवाइड कर देजिए आपको और डिवाइड में आप एक दिन का गैप जरूर रखे कि यह दिमाल लेजिए हमको सार दिंका टाइम है तो उसमें से कम से कम दो दिन गैप जरूर रखेगा दो दिन गैप मिन्स की इसलिए गैप रखा जाएगा ताकि आप उसको दुबारा उसको रिवाइज कर सके जो भी आपने पहरे के कुश्ण आपने जो भी खास-खास पॉइंट्स को लिख कर लिख लिजे और उसको जो चीज पढ़ रहे हैं आप उसको पढ़िए और उसको आप बीना देखें आप उसको डिटेल में लिखिए इससे जज़ कर पाएंगे कि जो मैं चीज पढ़ रहा हूं वो अंडस्टेंड कर रहा हूं इसको लि प्रइंटिंग तीटिंग को द्याहा रखने के लिए मैं टिक बना रिखा है आप लोगों के लिए उसका प्लेइस कर दूगा आप उस पर आइडिया ले पाओको कि मैंने कैसे उसको तयार किया है ऐसे ही आप अप भी ट्रिक बना सकते हैं और इसको अपनी तयारी कर सकते हैं अगली तयारी क्या होती है सबसे बेस्ट होता है कि यदि आपके फ्रेंट सरकर हैं उनसे जो भी चैप्टर्स पड़ रहे हैं आप उनसे जरूर उसे कहिए कि इनमें से मुझसे पूछ लीजिए ठीक है अगला जो में मैं बताना चाहूंगा जो पीपर से उन्हें भी शॉल करिए और उन्हें देखिए कि किस टाइप की कुस्स आ रहे हैं उससे आइडिया में जाता है मैं यह कहूं कि यह सौल कर लेते हैं तो लबग आपने 35 से लेकर 40 परसेंट जो है आपने उसको कवर कर लिया उससे प्रॉपर आगया है अब बात आते हैं कि हमारा से हमार जो फाइन आर्ट का चैप्टर उसमें कौन-कौन सा सबसी इंपोर्टन और नीन है मितलब खास है तो मैं यह आप लोगों वोलना चाहूं कर तीन से 4 बनाता हों कि आधुणिक भारती चित्रकला का जो बारा जो टॉपिक से मीनस की बात प्राइब बंगाल स्कूल के बारे में जो अविन नाथ ननलाल जी यामनी राय यहां तक अमिल्ता जी का इनकी प्रेंटिंग उनकी तरीके और साथ में रभी वर्माई जी को तो इन सारे आर्टिस्ट की आर्ट वर्क्स एंड उनकी बारे में जो स्यूटी के अंदर लिखा इसके लाव हम दो ट्रॉपिक में जैसे की पहारी और राज्थानी इनहीं आप कर सकते हैं इनमें सबसे ज़्यादा जो चैप्टर आपका हो राज्थानी है राज्थानी में जो ग्यालरी जैना ग्यालरी ने नेशनल म्यूजियम के वह बहुत ज्यादा है तो यह पीपर जब कवर करें तो उससे आप आइडिया ले बाऊगे किस टाइब कुर्स पर ज्यादा फोकस किया गया है तो इस तरीके से जो है आप अपना कर सकते हो जैसे कि मैंने कहा कि साथ दिन का समय है तो उसमें हम कैडिक बार सकते हैं कि देखो करीब 10 दिन हमें निकाल देन अपनी स्टॉर्डी को स्टॉंग कर सकते हैं उस टाइम जो है आप अपनी तयारी करते हो उस समय पर अपनी पढ़ाई करते हो ज्यादा बहतर है और यह देखिए कि क्या भोजन करने के बाद में पढ़ाई अच्छा कर पाता हूं या भोजन ना करके करता हूं यह सब भी ज किती होती स्टॉडी में क्या प्रॉब्लम होती है उसे भी लिख सकते हैं यदि आप चाहते हैं कि सर हमारे पास कम है लेकिन मैं किसी टीचर के गाइडलाइन में में तयारी करना चाहता हूं तो मेरी ऑनलाइन क्लास चलती है ऐस पी नाटी ऑनलाइन क्लास जिसमें स्यूटी तो उपर ये number दियागा है आप इने call लगा कर written information ले सकते हैं फिर भी कोई doubt होता है तो आपको 3 दिन का try class मिलता है आप यहाँ पर आए और देखिए किस type से मैं आपकी classes ले रहा हूँ तो आप उसमें देख सकते हैं आपकी इच्छा होगी तो आप आगे के लिए जूर सकते हैं इसके लिए कोई चार्ज नहीं लगता यह सबसे अच्छी बात है सबसे अच्छी यह ब्रादी है कि 499 मंतली है और सबसे बेस्ट है कि तीन महीने के अंदर cover कराना तेकि मैं यह कह देता हूँ कि इसके अंदर भी आपका जो स्लेबस है वह 100% cover हो जाता यह सबसे अच्छी बात है और कभी-कभी स्टुडेंट के ऊपर भी डिपेंड होता है कि उसके जो लर्निंग कैपसिटी मतलब लर्निंग मतलब आस वीडियो में तब तक के लिए नवस्ते जाइन जाए भारत